Hello students, in today's lecture we are going to learn importance of staffing. Okay, so previous lecture में हमने देखा था staffing क्या है, मीनिंग, डेफिनेशन, वो सारी चीज़ें हमने कवर की थी। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो पहले आप वो वीडियो देख लेना। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, आप पहले वो देख लेना तो आपको समझ में आ जाएगा staffing है क्या। ओके, सो अब हम देखते हैं इंपॉर्टेंस, इसका सिग्निफिकेंस, नीड्स या इंपॉर्टेंस जो भी कहें वो तीनों एक ही चीज़ें हैं। तीनों का अगर कभी घुमा फिरा के आपको ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप समझ लेना कि इसका आंसर यही होने वाला है जो हम अभी पढ़ने वाले हैं। ओके, सो फर्स्ट पॉइंट है effective managerial function. So staffing से अगर अच्छा staffing है, staffing का जो मैनेजमेंट है वो प्रॉपर किया जा रहा है, एग्जीक्यूट किया जा रहा है प्रॉपर staffing में, तो इससे क्या होता है, इससे क्या हेल्पफुल मिलता है, हेल्प मिलता है कि मैनेजरियल फंक्शन वो इसका इफेक्टिव होता है। ठीक है, देखते हैं कैसे। Staffing is the key to effective performance of other function of management such as planning, organizing, directing and controlling. हम ये सब पढ़ने वाले हैं जिसमें से हमने प्लानिंग कर लिया है, ऑर्गेनाइजिंग कर लिया है, ओके, और staffing हम कर रहे हैं। तो staffing ही इसमें मेन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो स्टाफ के पर्सन हैं वही प्लान करेंगे कि कैसे ऑर्गेनाइजेशन को बढ़ाना है, कैसे एक्टिविटीज़ कंप्लीट करनी से कैसे अपने टास्क को कंप्लीट करना है, किसको क्या काम करना है, वो सारी प्लानिंग वही करेंगे। ऑर्गेनाइज करेंगे, ऑर्गेनाइजिंग करेंगे वो प्रॉपर किसको कौन सा काम देना है, वो सारी चीज़ें। डायरेक्ट कैसे करना है, किस तरीके से, वही पर्सन जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो स्टाफ में स्टाफ के मेंबर्स हैं, जो मैनेजर्स हैं, वही डायरेक्ट करेंगे और कंट्रोल भी वही लोग करेंगे। तो ये क्या है, स्टाफ के मेंबर ही सारी चीज़ें कर रहे हैं, इसलिए ये सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है। ये जितने फंक्शन हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, आपका डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग, जितने भी इसमें फंक्शन हमने क्या, हम क्या पढ़ रहे हैं, Functions of Management ना, तो इसमें जितने भी हम फंक्शन पढ़ेंगे उसमें से सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट क्या है, staffing. Okay, so competent workforce can work effectively in different functional areas like production, sales, finance, etc. तो यहाँ पे जो कॉम्पिटेंट वर्कफोर्स होंगे, जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो अगर उन वो कैपेबल होंगे, अच्छी तरीके से वो काम करने में सक्षम होंगे, तो वो क्या काम कर सकते हैं effectively and different functional areas. तो वो जो प्रोडक्शन का काम है, सेल्स का काम है, फाइनेंस का काम है, जो भी काम है, जो एम्प्लॉयज़ है उसे प्रॉपर तरीके से अच्छे से कर सकते हैं। अगर स्टाफ ही अच्छा नहीं रहेगा तो ये सारे काम है वो अच्छे इफेक्टिवली नहीं कर पाएंगे, एफिशिएंट तरीके से नहीं कर पाएंगे। अगर वो लोग कैपेबल होंगे, अच्छे से काम करने में स्किल्स उनकी अच्छी होगी, उन उनमें क्वालिटीज़ होंगी, तो वो बहुत अच्छे से उस काम, सारे काम को, जितने भी काम उन्हें दिए जाएंगे वो अच्छे से उसे निभा सकेंगे। Okay, so the outcome of other function is based on the effectiveness of staffing. तो जो जितने भी फंक्शन है, अदर फंक्शन जिसकी हमने बात की, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ऑर्गेनाइजिंग, प्लानिंग, ये सब बेस्ड हैं किस पे, staffing पे। अगर उनका आउटकम अच्छा लाना है, अच्छी प्लानिंग करनी है, अच्छा ऑर्गेनाइजिंग करना, अच्छा डायरेक्ट करना, अच्छा कंट्रोलिंग करना है, तो पहले staffing जो है वो अच्छा होना चाहिए। स्टाफ के जो मेंबर्स हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं, वो प्रॉपर, एकदम प्रॉपरली तरीके से उनका काम जो है वो बहुत अच्छा होना चाहिए, वो इफेक्टिव काम करने वाले होने चाहिए, तभी वो अपने सारे काम को अच्छे कर सकते हैं और जो जितने भी फंक्शन है उसके आउटपुट अच्छे आ सकते हैं, उसका रिजल्ट अच्छा आ सकता है। Okay, सेकेंड पॉइंट है leads to effective utilization of human resources. Okay, so क्या हेल्प करता है staffing? Effective utilization of human resource. जो यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स हैं, जो यहाँ पे वर्कर्स हैं, जो यहाँ पे एम्प्लॉयज़ हैं, उनका यूटिलाइज कैसे किया जाए प्रॉपर तरीके से, वो ये हमें हेल्प करता है। तो देखते हैं, staffing function leads to effective utilization of human resources that is workforce. Okay, so यहाँ पे staffing फंक्शन ही हेल्प करता है कि इफेक्टिव यूटिलाइजेशन कैसे किया जाए, जो यहाँ पे वर्क फोर्स है, जो एम्प्लॉयज़ है, उनसे प्रॉपर काम कैसे निकाला जा सके, ना उन पे ज़्यादा बर्डन आए और अच्छे तरीके से वो सारा काम करके दे दे, एक इफेक्टिव मैनर में, इफेक्टिव तरीके से और अच्छा काम करके दे। Proper care is taken at every stage such as recruitment, selection, placement, remunerating, training, development, etcetera. Proper जब ये वो रिक्रूटमेंट कर रहे हैं स्टाफ का, जब एम्प्लॉयज़ के लिए वो रिक्रूटमेंट कर रहे हैं, यहाँ पे उन उनकी प्लेसमेंट चल रही है, उनका सिलेक्शन चल रहा है, उनको सैलरीज दी जा रही है, ट्रेनिंग दी जा रही है, डेवलपमेंट, ये सारा काम अगर उनका प्रॉपर तरीके से किया जा रहा है, हर स्टेज पे उन्हें प्रॉपर तरीके से उन जो भी स्टेज है, यहाँ पे कितने सारे स्टेज दिए गए हैं, recruitment, selection stage, placement stage, remuneration, जितने भी स्टेज दिए गए हैं वो प्रॉपर ध्यान, मतलब एकदम केयर, प्रॉपर केयरफुली ये सारे स्टेज को कंप्लीट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे हर एक यहाँ पे स्टेज जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, फॉर ऑर्गेनाइजेशन। ओके, और ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स के लिए, उसके लक्ष्य के लिए भी ये सारे जो आपको यहाँ पे स्टेज स्टेजेस दिए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Excessive burden of work is avoided. ज़्यादा से ज़्यादा बर्डन दे देना ये अवॉइड करना चाहिए। वर्कर्स पे ज़्यादा लोड देना, उनकी सैलरी कम देना बट काम ज़्यादा देना, वो ओवर टाइम कर रहे हैं फिर भी आप उन्हें उतनी अच्छी सैलरी नहीं दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। इससे क्या वो डीमोटिवेट होते हैं और काम जल्दी से उठ के भाग जाएंगे। Okay, optimum utilization of human resources results in improvement in performance and progress of organization. Optimum utilization of human resources, इसका मतलब जो पर्सन है, जो वहाँ पे काम करने वाले लोग हैं, उनका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होना चाहिए। जैसे कि आपको वहाँ पे प्रॉपर एक टाइमिंग फिक्स करना है, डेट फिक्स कर, फिक्स करना है, अमाउंट ऑफ अपने मटेरियल दे दिया तो आपको बोलना है कितने में आपको काम करके देना, ये सारी चीज़ें अगर आप प्रॉपर कर रहे हैं तो यहाँ पे ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होगा। जितने पर्सन हैं उनको प्रॉपर काम दे दिया, प्रॉपर काम अलॉट कर दिया गया तो उनसे प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो जाएगा, अच्छे से यूसेज होगा। जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनका जितना भी आप सैलरीज दे रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपको उतना काम भी निकलवाना है, बट विदाउट बर्डन दिए उन्हें, ठीक है। और इससे क्या होगा, जो ऑर्गेनाइजेशन है उसकी प्रोग्रेस अच्छी होगी और इम्प्रूवमेंट होगा परफॉर्मेंस में, जो वर्कर्स हैं उन परफॉर्मेंस में उनके इम्प्रूवमेंट होगा और ऑर्गेनाइजेशन का जो प्रोग्रेस है वो भी बढ़ेगा, उसमें भी इम्प्रूवमेंट आएगी। Okay, third one is builds cordial relationships.
अब staffing ये भी हेल्प करता है, ये क्या बनाता है, बिल्ड्स कॉर्डियल रिलेशनशिप, मतलब कि एक फ्रेंडली, एक अच्छा एनवायरनमेंट बनाना, रिलेशनशिप जितने भी लेवल के यहाँ पे पर्सन है, पढ़ते हैं इसमें हम खुद समझ जाएंगे आप। This function is helpful in building healthy relationships among all levels of employees in the organization. All levels of employees मतलब मैंने आपको कई बार बताया, ऑल लेवल्स यहाँ पे टॉप लेवल का मैनेजमेंट है, यहाँ पे मिडिल लेवल का मैनेजमेंट है और यहाँ पे लोअर। तो इन सब का जो एम्प्लॉयज़, जितने एम्प्लॉयज़ हैं उनमें क्या एक, एक बॉन्डिंग होनी चाहिए, सबके बीच में एक क्या होना, एक अच्छा रिलेशनशिप होना चाहिए। ओके, सो ये हेल्प करता है, staffing हेल्प करता है। अगर प्रॉपर staffing, staffing को अच्छे से मैनेजमेंट किया जा रहा है, अच्छे से एग्जीक्यूट हो रहा है वहाँ पे, तो क्या होगा, जितने भी लेवल्स के एम्प्लॉयज़ हैं उनमें एक हेल्दी रिलेशनशिप बिल्डअप होगा। ओके, सो इससे क्या फ़ायदा होगा, a smooth human relation is the key to better communication and coordination of managerial efforts in an organization. तो यहाँ पे अगर एक स्मूथ ह्यूमन रिलेशन है, सबके बीच में एक अच्छा बॉन्ड बोल सकते हैं, बॉन्डिंग है अच्छे, तो इससे क्या होगा, उनसे क्या होगा, एक कम्युनिकेशन जो है एक दूसरे से, जो भी अलग-अलग डिपार्टमेंट है, अलग-अलग के लोग हैं, उनसे अच्छा कम्युनिकेशन रहेगा, अच्छा कोऑर्डिनेशन रहेगा। इससे क्या हेल्प मिले-, मिलेगा, जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका जो मैनेजर एफर्ट्स है, ये बोल सकते हैं जो उसका प्रबंधकीय जो भी काम काज है वो बहुत प्रॉपर तरीके से होगा, स्मूथ तरीके से होगा। ठीक है, अगर स्मूथ ह्यूमन रिलेशन होगा सबके बीच में, जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं सबके बीच में अगर अच्छा रिलेशनशिप है, अच्छी बॉन्डिंग है, अच्छा कम्युनिकेशन कोऑर्डिनेशन है, तो इससे ऑर्गेनाइजेशन को ही हेल्प मिलेगा। Fourth one is helps human resources development. यहाँ पे staffing किस तरीके से ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के लिए काम करती है, कैसे हेल्प करती है, वो भी देखते हैं। Skilled and experienced employee is an asset of a business organization. Simple सी बात है, जो ऑर्गेनाइजेशन के जो पर्सन्स होते हैं, जो भी एम्प्लॉयज़ होते हैं, वो क्या होते हैं, असेट होते हैं। अगर बहुत अच्छी उसमें स्किल है, बहुत अच्छी क्वालिटीज़ है, उनमें बहुत अच्छे वर्कर हैं, बहुत ऑनेस्टली वो बहुत अच्छा काम करते हैं, तो फिर तो इस क्या होते हैं, जितने ज़्यादा एक्सपीरियंसड होते हैं तो कंपनी भी नहीं चाहती कि हमारे यहाँ से काम छोड़ के जाए, ठीक है, क्योंकि इतना अच्छा उसे, इतना ईमानदार, इतना अच्छा पर्सन फिर उसे दोबारा वो मिले या ना मिले ये पता नहीं। तो ये क्या है, असेट है एक तरीके से। Okay, staffing helps to inculcate the organizational culture, culture into employees. तो जो staffing है ये हेल्प करता है इनकलकेट द ऑर्गेनाइजेशन, जो भी मतलब कि ये कह सकते हैं जो एटीट्यूड्स, आइडियाज़, हैबिट्स होता है जो एक, एक ऑर्गेनाइजेशन कल्चर में, यहाँ पे एम्प्लॉयज़ के मन में वो सारी चीज़ें ये कह सकते हैं डेवलप होती हैं। ठीक है, किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन कल्चर में क्या आइडियाज़ होने चाहिए, क्या हैबिट्स होनी चाहिए, एटीट्यूड किस तरह का होना चाहिए, किस तरीके से आपको काम करना है, वो सारी चीज़ जो ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर होता है वो एम्प्लॉय के अंदर वो डेवलप होती है। तो ये staffing हेल्प करता है ये सारी चीज़ें करने में। Okay, it trains and develop the existing workforce, it also workforce. Okay, तो ये क्या करता है, ट्रेन करता है लोगों को। ओके, डेवलप एग्जिस्टिंग वर्कफोर्स, जो यहाँ पे एग्जिस्टिंग वर्कफोर्स है, जो स्टाफ है, स्टाफ में जितने पर्सन है, जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो वर्कर्स हैं, उन्हें क्या करता है, उन्हें ट्रेन करता है staffing. ओके, और डेवलप करता है उनके माइंड को, उनके वर्कफोर्स को, जितना ज़्यादा वो अच्छा काम कर सकें।
It also ensure smooth functioning of all the managerial aspects of the business organization. तो ये भी इंश्योर करता है कि स्मूथ फंक्शनिंग अगर हो रही है, अच्छे तरीके से हो रही है, तो सभी मैनेजर एस्पेक्ट जो हैं ऑर्गेनाइजेशन में वो प्रॉपर तरीके से हो पाएगा, ठीक है। अगर staffing में यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का यही मतलब है कि अगर ये प्रॉपर प्रॉपर चल रहा है कि staffing में क्या होना चाहिए, कौन किसको क्या काम करना है, ये सारी चीज़ें अगर अच्छे से इम्प्लीमेंट की जा रही हैं तो यहाँ पे ये होता है कि जो भी मैनेजरियल टास्क है, जो भी एस्पेक्ट है, जो भी पहलू है, उनके जो काम उन्हें पूरे करने हैं, जो गोल है, वो अच्छे से कंप्लीट हो सकता है। Fifth one is helps in effective use of technology and other resources. Trained employees can use the latest technology, capital, capital, material methods of work effectively. See, अगर यहाँ पे प्रॉपर ट्रेनिंग दी जा रही है, ठीक है, डेवलपमेंट का उन्हें उनका जो प्रोग्राम रेगुलर बेसिस पे काम किया जा रहा है, उनके उनके जो अपडेट नॉलेज उन्हें जो भी आ रही है मार्केट में, जो नई टेक्नोलॉजीज़ है उससे उन्हें रूबरू कराया जा रहा है, उसके बारे में उन्हें नॉलेज दिया जा रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, trained employees can use the latest technology. जो भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं उसे वो अच्छे तरीके से ऑपरेट कर सकते हैं, उसे चला सकते हैं, उससे काम वो कर सकते हैं। कैपिटल मटेरियल, कैपिटल कहाँ कहाँ से वो रेज करना है मैनेजर को, ये सारी चीज़ें समझ में, ये बात उन्हें समझनी चाहिए, आनी चाहिए वो समझ में। Material methods of work effectively. Okay, so अगर ट्रेंड एम्प्लॉयज़ रहेगा अच्छे से, उसको ट्रेनिंग या डेवलपमेंट प्रोग्राम के थ्रू उसे अच्छे से एकदम अपडेट किया हुआ रहेगा ऑर्गेनाइजेशन, तो यहाँ पे मेथड्स ऑफ वर्क, कौन सा मेथड किस वर्क के लिए यूज़ करना है, किस तरीके से मटेरियल का यूटिलाइजेशन करना है, कैपिटल कहाँ से रेज करनी है या कैपिटल को किस तरीके से यूज़ करना है, टेक्नोलॉजी, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी किस तरीके से चलाना है, इफेक्टिवली ये सारे तरीके वो समझ सकता है और वो कर भी सकता है। It helps in building competitive strength of the organization. So ये हेल्प करता है कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ, बोल सकते हैं जो ऑर्गेनाइजेशन में जो कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ उसका बिल्डअप हो सकता है, ठीक है। जैसे कि अब मार्केट में इतने सारे लोग हैं तो अगर एक एक कंपनी है सपोज मोबाइल की ही, वो अब एक एक नए नए वर्जन मतलब कि लॉन्च कर रही है अच्छे से अच्छा टेक्नोलॉजीज़ के थ्रू, और एक है जो वही कीपैड पे ही बैठी हुई है तो कुछ नहीं करे, तो ये कंपटीशन में आगे जाएगी, ये पीछे रह जाएगी, मार्केट में ये सबसे ऊपर चली जाएगी। ओके, सो इस तरीके से It is also helpful improving standard of work and productivity in terms of quality and equality, quantity. Okay, so अगर staffing uh, में प्रॉपर जो स्टाफ है उन्हें प्रॉपर अगर ट्रेनिंग डेवलपमेंट उनका किया जा रहा है तो ये किस इससे क्या हेल्प मिलेगी, तो जो प्रोडक्टिविटी है तो वो इंक्रीज़ होगी, उसकी क्वालिटी क्वांटिटी वो इंक्रीज़ होगी, ठीक है। हमें पता है जितनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी हम यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा आगे बढ़ेंगे, साइंस जितना तेज़ तरक्की करेगा उतनी तेज़ लोगों की ग्रोथ होगी, पीपल जो भी लोग हैं, कंपनीज है, ऑर्गेनाइजेशन है, उनकी भी ग्रोथ उतनी ही होगी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है।
Sixth one is improve efficiency. Okay, ये staffing जो है वो कैसे एफिशिएंसी को इम्प्रूव करता है वो देखते हैं। Training and development programs are offered to the employees for self development and organizational development. तो अगर प्रॉपर उन्हें ट्रेनिंग दिया जा रहा है, डेवलपमेंट प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं, उन्हें उनका नॉलेज और इंक्रीज़ किया जा रहा है, बढ़ाया जा रहा है, उन्हें जो भी मॉडर्न एज की जो टेक्नोलॉजीज़ हैं, टूल्स, टेक्निक्स है, अगर उससे उन्हें रूबरू कराया जा रहा है तो यहाँ पे वो ऑर्गेनाइजेशनल का डेवलपमेंट होगा और उनका खुद का भी डेवलपमेंट होगा। जब एम्प्लॉयज़ का डेवलपमेंट होगा तो उस तरीके से वो काम करेंगे, तभी तो ऑर्गेनाइजेशन का भी डेवलपमेंट होगा। Through proper selection the organization gets quality employees. Okay, इसका मतलब है कि जब सिलेक्शन के टाइम ही आपको ये ध्यान में रखना है कि मुझे कितना बढ़िया जो एम्प्लॉयज़ है वो जो भी काम के लिए, जो जिस पोस्ट के लिए आप सेलेक्ट कर रहे हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है ऑर्गेनाइजेशन को कि उस काम में वो एकदम एक्सपर्ट हो, इन एकदम निपुण हो। ओके, सो यहाँ पे क्या होगा, जब अच्छे से सिलेक्शन हो रहा है through proper selection, proper selection के through organization gets quality employees, तो यहाँ पे वो अच्छा एम्प्लॉयज़ पा सकता है और ट्रेनिंग के थ्रू वो जो उसका परफॉर्मेंस लेवल है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। आपने सेलेक्ट करने के टाइम बहुत अच्छा एम्प्लॉयज़ चुना है, लेकिन अगर आप उसे ट्रेनिंग नहीं दे रहे हैं, डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के थ्रू उसे उसका नॉलेज अपडेट नहीं कर रहे हैं, तो उतना अच्छा वो नहीं हो पाएगा, परफॉर्मेंस उतना अच्छा उसका परफॉर्मेंस नहीं होगा। लेकिन अगर आप उसका ट्रेनिंग भी कर रहे हैं, डेवलपमेंट प्रोग्राम कर रहे हैं, तो वो बंदा अपने काम में और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट कर पाएगा, उसका परफॉर्मेंस दिन ब दिन उसका लेवल अच्छा होते जाएगा, उसके जो परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस लेवल है वो बढ़ता जाएगा। ओके, सेवन पॉइंट क्या है, long term effect. Okay, so long term effect कैसे है देखते हैं। Qualified, efficient and skillful workforce is always an asset of the organization. हमने पहले भी बात कर लिया कि अगर क्वालिफाइड बंदा है, उसकी मेरिट बहुत अच्छी है, एफिशिएंट है, बहुत अच्छा, उसकी कैपेसिटी जो है वो काम करने की बहुत ज़्यादा है, स्किलफुल है, जो भी जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं तो स्किल स्किलफुल है, एक्सपर्ट है अपने अपने काम में, उनके अपने काम में मास्टरी है, कह सकते हैं कि मास्टर है, तो ये क्या है, ऑर्गेनाइजेशन के लिए असेट है। Proper selection of employees leads the organization towards the path of success. तो जो प्रॉपर सिलेक्शन होता है, जब एम्प्लॉयज़ की प्रॉपर सिलेक्शन हो रही है, तब ये क्या होता है कि इससे जो सक्सेस की जो पाथ है, जो मतलब सक्सेस की जो सक्सेस के जो रास्ते हैं, ये कह सकते हैं कि जो प्रॉपर सिलेक्शन होता है ये ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक सक्सेस का एक रास्ता होता है। ठीक है, अगर प्रॉपर अच्छे से स्किलफुल पर्सन एम्प्लॉयज़ नहीं रहेंगे तो सक्सेस करना बहुत ही मुश्किल काम कह सकते हैं। ठीक है, लॉन्ग टर्म इफेक्ट मतलब क्या कि दूरदर्शिता होना। ठीक है, आप स्टार्टिंग का काम ऐसा करें कि जो आपको दूर तक उसका फ्यूचर में उसका आपको फ्यूचर तक उसका आपको ये कह सकते हैं कि फल मिले, उसका फ़ायदा मिले। ओके।
Naturally long term positive effects can be observed on the efficiency of an organization. तो नेचुरली मतलब लॉन्ग टर्म पॉजिटिव इफेक्ट्स देखने को मिलता है ऑर्गेनाइजेशन में, एफिशिएंसी देखने को मिलती है अगर आप सिलेक्शन के दौरान ही अच्छे एम्प्लॉयज़ को सेलेक्ट करते हैं तो, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ है कि आप जब सेलेक्ट कर रहे हैं तो अच्छे पर्सन होने चाहिए, अच्छे ईमानदार काम करने वाले, अच्छे एक्सपर्ट हो, उनका अपने काम पे कमांड हो, ठीक है, एक्सपर्ट हो। एट है एसेंशियल कंट्रीब्यूशन, ठीक है। staffing का जो कंट्रीब्यूशन है वो किस तरीके से है, एसेंशियल कंट्रीब्यूशन मतलब कि इसका जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत ही एसेंशियल होता है, महत्वपूर्ण होता है, आवश्यक होता है। Staffing ensures the continuity and growth the organisation through development of employees. तो staffing इंश्योर करती है किसकी, कंटिन्यूटी ऑफ ग्रोथ, एक जो ग्रोथ है ऑर्गेनाइजेशन की उसका जो उसके डेवलप डेवलपमेंट कैसे होगा, एम्प्लॉयज़ के थ्रू ही, ठीक है। डेवलपमेंट ऑफ एम्प्लॉयज़, जब एम्प्लॉयज़ की डेवलपमेंट होगी तभी ऑर्गेनाइजेशन की भी ग्रोथ होगी। Okay, selection is based on the ability of the prospective employees. Selection is the based किस पे, एबिलिटी ऑफ प्रोस्पेक्टिव, जो भी एम्प्लॉयज़ है जो कल को आप किसी पोस्ट पे रखने वाले हैं उसे, तो उसकी एबिलिटीज़ ही मतलब कि क्या है कि वही तो आधार है ना एक, कि आप, आपको ये ध्यान में रखना है कि जिस काम के लिए मैं उसे रख रहा हूँ उस काम में वो कितना एक्सपर्ट है। So that organisation can meet the future challenges wisely. तो अगर वो अच्छे तरीके से एम्प्लॉयज़ को सेलेक्ट करता है तो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन अपना जो फ्यूचर चैलेंजेस है, जो कल को उसे चैलेंजेस आने वाले हैं, वो उसे एक आसानी से इफ़ेक्टिव वे से वो उसे हैंडल करने में, टैकल करने में वो उसे सक्सेस रहेगा। Okay, therefore the contribution of the staff in their future roles in is taken into account of staffing function. तो staffing फंक्शन, स्टाफ का मतलब यही है कि उनका कंट्रीब्यूशन यही रहता है कि इतना ज़्यादा रहता है कि फ्यूचर में जो भी चैलेंजेस आने वाले हैं एक ऑर्गेनाइजेशन में, यहाँ पे उसे टैकल करने के लिए, हैंडल करने के लिए इनका जो स्टाफ है, ठीक है, जो स्टाफ होते हैं उनका कंट्रीब्यूशन मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। हमें पता है कि मेन इंपॉर्टेंट इसमें क्या है, सब स्टाफ ही हैं, वही काम करेंगे, वही अच्छे से अगर सेल कर रहे हैं, वही अच्छे से परचेस कम रेट पे परचेस कर रहे हैं, मार्केटिंग बहुत अच्छे से कर रहे हैं, अपने वर्क को हार्ड वर्क कर रहे हैं, मतलब जो भी उनका काम टाइम पे उसे पूरा कर रहे हैं, तो ये सब काम किसका है, एम्प्लॉयज़ का है। तो आपको ज़रूरत है कि उसे सेलेक्ट करने के टाइम ही उन्हें अच्छे तरीके से करें और उनका जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है, ट्रेनिंग है, वो सब भी उन्हें टाइम टू टाइम उन्हें अपडेट करते रहें, ठीक है। Ninth one is provides job satisfaction. तो staffing क्या करता है, जॉब सेटिस्फैक्शन भी प्रोवाइड करता है, ठीक है। किसको, जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनका एक जॉब सेटिस्फैक्शन भी वो क्रिएट करता है। कैसे देखते हैं, Employees can be motivated through financial and non financial incentives. तो एम्प्लॉयज़ को क्या चाहिए, वो काम तो कर रहे हैं प्रॉपर, लेकिन अगर उन्हें financial and non financial incentives means what, financial मतलब उन्हें पैसे देके, इंसेंटिव्स देके, उनका जितना आप टारगेट कंप्लीट करोगे, दस आपने किया, दस के ऊपर आप कुछ काम कर रहे हैं, एक प्रोडक्ट आपने बनाया, उसके ऊपर कुछ आपको दस रुपये बढ़ा दिया, दो कराया तो बीस रुपये बढ़ा दिया, इस तरीके से उनका इंसेंटिव हुआ। ओके, जितना टारगेट आप कंप्लीट कर रहे हैं। नॉन फाइनेंशियल क्या हुआ, रिवॉर्ड देके, उनकी तारीफ़ करके, या फिर कभी-कभी देखते हैं हम कि बोनस के या तौर पे लोगों को गिफ्ट दी जाती है बड़ी-बड़ी कंपनीज़ में, ठीक है। आपने सुना भी होगा कितने सारे, एक तो थे जो कार दिए थे, कितने लोग किसी को हार दिया था, इस तरीके मतलब कि बहुत एक बोल सकते हैं कि कॉस्टली देते हैं, कॉस्टली गिफ्टेड गिफ्टेड करते हैं, उन्हें गिफ्ट देते हैं अपने एम्प्लॉयज़ को। ओके, तो ये होता है नॉन फाइनेंशियल, उनको रिवॉर्ड करना, उनकी तारीफ़ करना, तो ये भी ये सारी किस्में आती हैं नॉन फाइनेंशियल में। तो उनको इन सब के थ्रू और मोटिवेशन मिलता है, ठीक है, कि और ज़्यादा काम करें, जितना ज़्यादा काम करेंगे उतना ज़्यादा उन्हें इंसेंटिव्स मिलेगा। Adequate remuneration increases job satisfaction and morale of the employees. तो पर्याप्त, एडिक्वेट मीन्स इनफ, पर्याप्त रिम्यूनरेशन, उनको पर्याप्त रिम्यूनरेशन अगर उनकी सैलरी या वेजेस दी जा रही है तो यहाँ पे इनका जो जॉब सेटिस्फैक्शन है वो बढ़ जाता है। उनका मोरल, मतलब मोरल मतलब कह सकते हैं सेल्फ कॉन्फिडेंस, उनका जो आत्मविश्वास है, सेल्फ इस्टीम, वो बढ़ जाती है एम्प्लॉयज़ की। ओके, तो इससे जो, जो कामचोर भी रहेगा ना, तो अगर जैसे कि ये एक, एक कामचोर बंदा है और ये बहुत काम करने वाला, इसको देख रहा है कि इंसेंटिव मिल रहा है, बहुत अच्छे से ये काम कर रहा है, जितना ज़्यादा उसे, तो ये भी इस, इसे क्या इंसेंटिव मिल रहा है तो ये भी काम करेगा, मैं भी करूँगा, मुझे भी इंसेंटिव। तो इससे क्या हो रहा है, इनकी प्रोडक्टिविटी यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्टिविटी भी बढ़ जाती है और इनका मोटिवेशन भी बढ़ जाता है। Okay, training and development programs, fair remuneration and job security are the factors which are important in providing job satisfaction. तो यहाँ पे ट्रेनिंग और डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के थ्रू और फेयर रेमुनरेशन, उनका जो प्रॉपर रेमुनरेशन दिया जाए, जॉब सिक्योरिटी, इससे क्या होता है, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है और ये जॉब सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड करती हैं। आपको ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट मतलब पता ही हो गया है, और रेमुनरेशन मीन्स सैलरी वो भी पता है आपको। जॉब सिक्योरिटी मीन्स आपको बता दूं कि जैसे कि उन्हें ये पता रहे कि ऐसा नहीं कि आज आपने सेलेक्ट किया, चार महीने बाद इसको थोड़ी सी कुछ भी प्रॉब्लम हुई तो उसको निकाल दिया, या कुछ टाइम के बाद उसको निकाल दिया, ऐसे निकालने वाला काम नहीं। जॉब सिक्योरिटी मतलब उसे पता हो कि हाँ मैं यहाँ पे मेरी जॉब सिक्योर है, मुझे कल को दूसरे जॉब को सर्च करने के लिए इतना प्रॉब्लम नहीं, मतलब अच्छा काम कर रहा है तो उसे यहाँ पे उसे ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेशन मिल रहा है, उसे अच्छे से ट्रीट किया जा रहा है, तो यहाँ पे उसे जॉब सिक्योरिटी अगर रहती है तो वो ये यहाँ पे क्या होता है, जॉब सेटिस्फेक्शन होता है और वो और ज़्यादा अच्छा काम करके देते हैं। ओके, सो staffing में ये भी इंपॉर्टेंट बहुत पॉइंट है। टेंथ देखते हैं क्या है, मेंटेन्स हार्मनी, ठीक है। हार्मनी मीन्स व्हाट, यूनिटी, सामंजस्य बोल सकते हैं, एकता होना लोगों में, जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, स्टाफ है जो। In staffing process individuals are recruited, selected and placed as well as their performance is regularly appraised and promotions are given on the basis of merit.
तो इस staffing प्रक्रिया में जब staffing की प्रक्रिया होती है तो इसमें क्या होता है, जब इंडिविजुअल रिक्रूट, जब लोगों को रिक्रूट किया जाता है, सेलेक्ट किया जाता है, यही है staffing प्रोसेस ना, कि पहले आपको रिक्रूट किया जाएगा, फिर सेलेक्ट किया जाएगा, फिर प्लेसमेंट दी जाएगी उन्हें किस पोस्ट पे रहना है। तो ये सब उन्हें किस तरीके से रेगुलरली अप्रेस्ड, उन्हें जो जब हो गया ये सब चीज़ें तो उन्हें अप्रेस किया जाना है, ठीक है। अब उनको ता, उनकी तारीफ़ चाहिए, उन्हें रिवॉर्ड चाहिए, उन्हें मोटिवेशन चाहिए, प्रमोशन चाहिए, ये सारी चीज़ें किस पे होनी चाहिए, मेरिट पे, उनकी क्वालिटीज़ पे, उनके बोल सकते हैं एक्सपर्टीज़ पे, मतलब कितना ज़्यादा वो एक्सपर्ट है अपने काम करने में, कितना अच्छा काम करके दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें उनके मेरिट पे डिपेंड करती है। Okay, for this criteria is made and duly communicated, duly communicated to concern employees. That means इसीलिए यहाँ पे ये क्राइटेरिया बनाया जाता है कि आ, कौन कितना अच्छा करेगा तो उसे उस तरीके का इंसेंटिव मिलेगा, वो सारी चीज़ें। ओके, तो duly duly communicate means what, duly means कि विधिवत तरीके से, मतलब रीजनेबली अप्रोप्रिएट तरीके से प्रॉपरली उनसे कम्युनिकेट करना। Properly, duly means what, properly कह सकते हैं, अप्रोप्रिएट कर सकते हैं, करेक्टली कर सकते हैं, जो भी है, तो उनसे कम्युनिकेट करना, ठीक है, एम्प्लॉय से बातचीत करना, अच्छे मतलब कि उनके मेरिट के अकॉर्डिंग उनसे बात करना, कितना अच्छा कर रहे हैं, किस तरीके से उन्हें और करना है, वो सारी चीज़ें। Okay, it brings peace and harmony in organisation. तो ये इससे क्या होता है कि जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें एक शांति और हार्मनी बनी रहती है, ठीक है, मतलब एक यूनिटी बनी रहती है। ओके, यहाँ पे पार्शलिटी नहीं होनी चाहिए, मतलब एक को अगर कोई आपका मैनेजर का कोई रिलेटिव वाला या फ्रेंड है तो उसको मतलब कि यहाँ पे उसको ज़्यादा इंसेंटिव दे दिया, दूसरे वाला उसको काम भी ज़्यादा दे रहे हैं, इंसेंटिव भी कम दे रहे हैं या फिर सैलरी कम दे रहे हैं, तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। और ये जो staffing है वो एक हार्मनी मेंटेन करने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको ये बता दिया था कि किस तरीके से आपको फर्स्ट जो इसका पहला वीडियो था जब मैंने staffing का पढ़ाया था मीनिंग डेफिनेशन, वहीं पे मैंने आपको बता दिया था कि ये आपको लर्न कैसे करना है, ठीक है। उसका मैंने शॉर्टकट आपको दे दिया था। शॉर्टकट क्या बताया था मैंने आपको, जब हम मिले, जब का स्पेलिंग मैंने आपको बताया था जे यू बी, ठीक है। जब यहाँ पे आपको ये रखना है, जब हम मिले, और आपको ये लर्न कैसे करना है, आप फर्स्ट वाला वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये आपको कैसे लर्न करना है। मैंने आपको बताया था जब का आप यहाँ से जॉब सेटिस्फैक्शन का जो जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना वो आपको लर्न करना है। जॉब का यहाँ पे जे लेना है, ओके, और यू का यहाँ पे आपको यूटिलाइजेशन का यू लेना है, ओके, और बी का आपको यहाँ पे बिल्ड्स का, ओके। इसी तरीके से मैंने आपको बताया था, तो वो देखने के लिए आप पहला वाला वीडियो देख लेना, मैं उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी इस वीडियो के नीचे, तो आप वहाँ से देख लेना, आपको लर्न हो जाएगा अच्छे से। अगर आपको और कोई अच्छे तरीके से समझ में आता है तो आपको लर्न करना, ये, ये पॉइंट्स लर्न करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ओके। ये पॉइंट्स लर्न रहेगा तो आप बना के अपने तरीके से समझ के आप लिख सकते हैं, ओके।
सो नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे directing. Okay, so thank you. अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आए, कोई भी डाउट रहे तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना। Thank you.